अस्सलाम वालेकुम dear students, how are you all? I hope you all fine. Welcome back students. चलिए, जैसा कि आपको मैंने प्रीवियस क्लास में सिखाया था यूज ऑफ आई। आई का मतलब होता है मैं, ठीक है। जब आपको अपने बारे में कोई इंफॉर्मेशन या अपने बारे में कुछ बोलना होगा, ठीक है। तो आज हम सीखेंगे यूज ऑफ यू. यू हमें कहाँ पे यूज करना होता है और यू का मतलब क्या है। यू का सिंपली अगर हम मतलब देखेंगे, मीनिंग देखेंगे, वो है आप। यू कैसे, कभी कहाँ पे यूज करना होता है यू। तो मैंने कुछ सेंटेंसेस बनाए हैं, उससे आपको पता चलेगा कि हमें यू कहाँ पे यूज करना होता है। तो पहला है how are you. How are you का मतलब है कैसे है आप, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछेगा how are you, आप कैसे हैं, या अगर आपको किसी को बोलना होगा कैसे आप, तो आप उसको क्या बोलोगे, how are you. किसी दूसरे की तरह आपको इशारा करना है, किसी दूसरे का आपको बोलना है how are you. तो आप क्या बोलोगे, अगर आपसे कोई पूछेगा how are you, तो आप क्या बोलोगे, I am fine, मैं ठीक हूं। तो दूसरा है how old are you. तो अगर आपसे कोई पूछेगा how old are you, आपकी एज क्या, आप कितने इयर्स के हो, आप कितने ओल्ड हो, आपकी एज क्या है, तो आप क्या बोलोगे, I am five years old, या जो आपकी एज होगी, या I am six years old. ऐसे एक और है वेयर do you live, आप कहाँ रहते हैं, तो आपको क्या बोलना है, I live at, for example Bommai, I live at Sopore, I live at, जहां पे भी आप रहते हो अपनी प्लेस का आपको नाम बोलना है। वेयर do you live, आप कहाँ रहते हैं, ठीक है। फोर्थ है in which class do you read, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं, तो आपको क्या बोलना है, I read in class nursery, मैं क्लास नर्सरी में पढ़ता हूँ। In which class do you read, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं, I read in class nursery, जो कि आपको मैंने यूज ऑफ आई में सिखाया था। मैंने आपको क्या सिखाया था वहां पे, I read in class nursery, I live at Bommai, I am five years old. तो वही है इनके answers. In which class do you read, I read in class nursery. What are you eating, अगर आपसे कोई पूछेगा आप क्या खा रहे हो, ईटिंग का मतलब होता है खाना, ठीक है। यू आप, what are you eating, आप क्या खा रहे हैं। आप अगर आप कोई एप्पल खा रहे हो, आपको बोलना है I am eating an apple, मैं एप्पल खा रहा हूं। I am eating an apple, मैं एप्पल खा रहा हूं। फिर से आप देखिए मेरे साथ पढ़िए। पहला है how are you, कैसे है आप, आप बोलोगे I am fine, मैं ठीक हूं। Second how old are you, अगर आपसे कोई पूछेगा how old are you, आपको क्या बोलना है, I am five years old, या जो आपकी एज होगी। अगर कोई सिक्स इयर्स का है तो उसको बोलना I am six years old. ऐसे ही है third one, Where do you live? अगर आपसे कोई पूछेगा आप कहाँ रहते हो, वो आपसे पूछेगा वेयर do you live, इसका मतलब है आप कहाँ रहते हो। आपको इसका आंसर बोलना है I live at Bumai, जहां पे आप रहते हो। I live at Sopore, I live at Shiva, जहां पे जो जिस प्लेस में रहता है उसको उसी का नाम बोलना है। And fourth one is in which class do you read, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हैं, किस क्लास में पढ़ते हैं आप, तो आप क्या बोलोगे I read in class nursery, मैं क्लास Nursery में पढ़ता हूँ। वैसे है fifth, what are you eating, अगर आपसे कोई पूछेगा आप क्या खा रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आप एप्पल खा रहे हो, आपको बोलना है I am eating an apple.
This was all about use of you. तो क्या सीखा आज आपने? यूज ऑफ you. बाकी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। टिल then अल्लाह हाफिज, stay home and stay safe. Thank you.